दोस्तों वैसे तो मैं एक AirTail का रिटेलर हूँ हूँ जो आप मेरी साफ देख सकते हैं यदि AirTail का 5G अलिम्टेड डाटा एक्टिवेट करना चाते हैं AirTail 5G एक्टिवेट करना चाते हैं उसके लिए आपका फोन 5G है और AirTail का सिम कार्ड है तो ही सीम कार्ड आपका 5G एक्टिवेट हो जाएगा कुछ सिर्ते हैं और नियम है पहले आपको प्लेश्टूर में जाना है प्लेश्टूर में जाने के बाद AirTail एप ठीक है का सर्थ है अलिम्टेट 5G एक्टिवेट करने के लिए अब प्लेश्टूर से आपने AirTail एप इस्टाल किया वही नमबर डालकर इस्टाल करेंगे लोगिन करेंगे तो इस तरह से ओपन होगा अब यहां पर एक आफसस आपको तूरांत नीचे स्क्रोल करेंगे तो मिलेगा 5G क्लेम अलिम्टेड 5G डाटा तो आपने समझ जिया कि क्लेम करना है आपको एक्टिवेट करना तो यहां पर जैसी आप क्लिक करेंगे आपका एक्टिवेट हो जाएगा बहुत ही आसान तरीके से लेकिन यदि तब भी आपका एक्टिवेट नहीं हो रहा है तो आप कुछ सेटिंग मिस कर रहे है जो सेटिंग नमर वान है कि आपको सेटिंग में जाना है सेटिंग में जाने के बाद आपको नेटवर्क इंटरनेट पर जाना है उसके बाद आपको सीम कार्ड मोबाल नेटवर्क पर जाना है जिस पर भी आपका एरटेल का सीम कार्ड उस पर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद प्रिफेर्ड नेटवर्क टाइप पे देख लिजेगा हो सकता है आपका नीचे 4G पे क्लिक हो तो 5G पे क्लिक होना बहुत पूटेंट है ये भी जरूरी है और नीचे प्रिफेर्ड नेटवर्क टाइप पर आटोमेटिक कर दीजेगा ठीक हैं 5G लेकिन इतना सेटिंग बहुत इंपोर्टेंट है तो 2024 में अभी भी अल्लिम्टेड 5G इंटरनेट एरेटेल कंपनी दे रहा है आपका 5GB रिचार्ज खत्म होने के बाद फिर भी चलता रहेगा नेट ठीक है तो लेकिन एरेटेल एक दिन में 10GB देता है महिने में 300GB देता है ज तब तक बंद नहीं होता है तब तक चलता रहेगा इसलिए लाइक करिए और इस चैनल के सपोर्ट करिए और जूड़ जाएए तब तक के लिए थैंक्यू बाया फ्रेंड्स